नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं Abhisar Sharma और मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, गुजरात और हिमाचल प्रदेश के नतीजे आ गए हैं, मगर आज इंडिया की बात में हम इस बात की चर्चा करने जा रहे हैं कि आगे का रास्ता क्या। आज मुद्दा है 2024 का अग्निपथ, आगे का रास्ता। और आज की जो चर्चा है ना, हम दोस्तों तीन विषयों के इर्द गिर्द रख रहे हैं। मुद्दा नंबर एक, आने वाले दिनों में किस तरह से मीडिया, प्रचार तंत्र और जांच एजेंसीज का इस्तेमाल होगा। मुद्दा नंबर दो, इसी के चलते विपक्ष का जो रास्ता है वो कितना मुश्किल हो गया है, क्या चुनौतियां हैं और खुद उनके लिए आने वाले दिनों में उन्हें क्या करना चाहिए। और मुद्दा नंबर तीन, मोदी फैक्टर। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फैक्टर, उनकी छवि, उनका असर, और ये इस चुनाव का जो है सबसे अहम पहलू होने वाला है। शुरुआत हम करने वाले हैं कि आने वाले दिनों में किस तरह से मीडिया का इस्तेमाल होने वाला है, प्रचार तंत्र का इस्तेमाल होने वाला है। ये ना भूलें, जैसे जैसे हम 2024 के लोकसभा चुनावों की तरफ बढ़ेंगे, वैसे वैसे प्रचार माध्यमों, मुख्य धारा के न्यूज चैनल्स में विपक्ष जो है वो गायब होता जाएगा और सिर्फ एक चेहरा सामने होगा और वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा। ऐसे में विपक्ष किस तरह से दस्तक दे सकता है, उसकी चुनौतियां बहुत मुश्किल होंगी। बहरहाल मीडिया, प्रचार तंत्र और जांच एजेंसीज का कैसा नापाक खेल होगा, इसका पंच बता रही हैं भाषा।
देखिए अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि 2022 में और उससे पहले हम देख चुके हैं कि किस तरह से मीडिया, जांच एजेंसी, खास तौर से जांच एजेंसियां विपक्ष के ऊपर उनकी सरकारों को गिराने का काम करती हैं। तो मुझे लगता है आने वाले दिन में हम यही कह सकते हैं, और क्या देखने को बाकी है, आपसे दिल लगा के देख लिया। उसी तर्ज में बहुत साफ है कि जांच एजेंसियां बहुत तीखा प्रहार करेंगी। एमसीडी का इलेक्शन हो, हिमाचल का हो, गुजरात का हो, सब जगह हमें इसकी बानगी, इसके एग्जाम्पल देखने को मिल चुके हैं। अभिसार, क्या है आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एक मिसाल के तौर पर 2024 की शुरुआत में राम मंदिर के कपाट खुलने वाले हैं। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि उस दौरान मीडिया में किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कवरेज होगा? जी हां, राम, भगवान राम भी गायब हो जाएंगे और मोदी मोदी होता रहेगा। ऐसे में आप बताइए, मीडिया में जब यह प्रचार चलेगा तो स्वाभाविक सी बात है भारतीय जनता पार्टी को इसका फायदा होना है। तो एक तरह से इस मुद्दे पर मीडिया में बढ़त BJP को पहले से ही मिल जाएगी। उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर आपका क्या है पंच?
देखिए, जो स्थितियां मीडिया में हैं, जांच एजेंसियों के स्तर पर हैं, वो बरकरार ही नहीं रहेंगी, बल्कि आगे और ज़्यादा वो गहरी होंगी और ज़्यादा वो मारक होंगी विपक्ष के लिए, लोकतंत्र के लिए भी। सवाल इस बात का है कि इसका विकल्प क्या है। मैं समझता हूं कि इसका विकल्प सिर्फ जनता के पास जाना है, चाहे वो समाज के दूसरे घटक हों या पॉलिटिशियन हों, पॉलिटिकल पार्टीज हों। हमने अतीत में देखा है कि बहुत सारे ऐसे नेता देश में रहे हैं, खासकर रीजनल पार्टियों के, जो अपनी पूरी पॉलिटिकल पार्टी जिनकी अपेक्षाकृत नहीं थी, अखबार में, मीडिया में उनको जब कवरेज नहीं मिलता था, वो उसकी परवाह किए बगैर अपने स्तर पर जनता के बीच में जाकर अपनी बात कहते थे। मुझे लगता है संपूर्ण विपक्ष को इस बारे में जरूर सोचना पड़ेगा और एजेंसियों के बारे में एक ब्रॉडर उनको यूनिटी भी बनानी पड़ेगी फाइट आउट करने के लिए।
तो चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। ये ना भूलें कि अगले साल की शुरुआत में Karnataka में चुनाव होने वाले हैं। Karnataka दक्षिण में एकमात्र राज्य है जहां भारतीय जनता पार्टी की मौजूदगी है और वहां पर सत्ता में बने रहने के लिए आपको याद होगा किस तरह से हिजाब विवाद का जन्म दिया गया, एक तरह से दंगे तक करा दिए गए और यहां पर इस्तेमाल किया गया प्रचार माध्यमों का, उसके जरिए प्रचार का, यानी कि मीडिया के जरिए दंगे तक कराए जाएंगे। ये कम से कम हमें Karnataka ने प्रमाणित किया है और भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौती इसलिए भी मुश्किल हो जाती है, अहम हो जाती है, क्योंकि Karnataka एकमात्र राज्य है दक्षिण में जहां उसका वजूद है।
बिल्कुल, और Karnataka के अलावा मैं आपको याद दिलाऊं कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, इन राज्यों में भी 2023 में चुनाव होंगे, जहां 2018 के चुनाव में Congress पार्टी ने BJP को हरा दिया था। सिर्फ मध्य प्रदेश एक था जो फिर से BJP वापस आ गई, वो Congress की अपनी नाकामियां थी, बेवकूफ़ियां थी जिनकी वजह से हुआ। लेकिन अब आप जो कह रहे हैं खासकर Karnataka के बारे में, मेरा ये मानना है कि Karnataka में अगर Congress अपने परिवार को संभाल कर रखे और रख सके तो Karnataka में आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी चाहे जितना कम्युनल कार्ड खेल ले, बहुत मुश्किल है उसके लिए जीतना। एक फैक्टर वहां जरूर और है, वो है देवगौड़ा साहब की पार्टी का, जो जनता दल एस के नाम से जानी जाती है, उसको कैसे एकोमोडेट किया जाए या विपक्ष करे। अगर वो आप और उनके बेटे कुमारस्वामी अगर कोई ऐसा खेल खेल देते हैं तो उस खेल का <laughs> दुष्परिणाम ये भी हो सकता है कि भाजपा को जीत मिल जाए या फायदा मिल जाए।
ठीक है, हम्म
जीत तो मैं नहीं कहूंगा, फायदा मिल जाए। एक और बात कहकर अपनी बात मैं खत्म करना चाहूंगा कि देखिए, साउथ में हमें नहीं भूलना चाहिए कि Telangana नाम के राज्य में हाल के वर्षों में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी ताकत बेशुमार बढ़ाई है। Telangana जो राज्य यूपीए ने क्रिएट किया, बनाया, Congress ने उसका इनिशिएटिव लिया, उसका खामियाजा Congress को ही भुगतना पड़ रहा है। आज टीआरएस वहां, अब तो उसका नाम बदल गया, आज ही मैंने देखा कि नोटिफिकेशन हो भी गया है।
ठीक है ठीक है।
तो Telangana में के Chandrashekar Rao की पार्टी आज की तारीख में नंबर वन है, BJP नंबर टू हो गई है अंदर से अगर
हम्म हम्म चलिए मैं
जी तो देखिए
देखा जाए तो।
मैं दो नहीं मैं मैं दोबारा सुनिए सुनिए Karnataka की राजनीति पर हम
बहुत मुश्किल है।
जी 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 जी
चर्चा नहीं करना चाहते, मैं बात कर रहा हूं मीडिया, जांच एजेंसीज की दबिश।
जी
अब उर्मिलेश जी ने जिक्र किया मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान।
जी।
आप जानते हैं कि हमने इन तीनों राज्यों में कई दिक्कतें देखी। जांच एजेंसीज और पैसे और रसूख का इस्तेमाल करके मध्य प्रदेश में खेला पलट दिया गया। छत्तीसगढ़ में सौम्या चौरसिया प्रकरण आया है जिसके चलते भूपेश बघेल दबाव में है। हमें हम नहीं भूले हैं किस तरह से पंद्रह विधायक राजस्थान के जो हैं उन्हें ले जाया गया था रिजॉर्ट में, यानी कि वहां पर भी कभी ना कभी कहीं ना कहीं प्रशासन, जांच एजेंसीज, इन तमाम चीजों का इस्तेमाल होने वाला है और लग रहा है ये दबिश आगे और बढ़ने वाली है।
देखिए अभिसार, मुझे लगता है कि एक एक नहीं, हाँ, क्योंकि देखिए अभिसार, मुझे लगता है कि आगे बढ़ने वाली है, मतलब फ्यूचर टेंस को छोड़ दें तो प्रेजेंट टेंस में भी अभी जो दिखाई दे रहा है, जहां चुनाव हुआ हिमाचल में भी एमसीडी का चुनाव होता है तो भी देखिए कि सारी की सारी डिबेट इसमें रहती है कि जीत आम आदमी पार्टी गई है लेकिन मेयर हम बना रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
हिमाचल में जैसे ही विपक्ष आगे बढ़ता है तुरंत पूरे मीडिया में चर्चा इस पर होने लग जाती है कि रिजॉर्ट में ले जाया जा रहा है, फोन स्विच ऑफ है, यानी एक बार जो नया नॉर्मल जी नहीं नहीं, वो तो कह रहा है कि ये तो उनकी स्ट्रैटेजी है।
और मीडिया मीडिया एक बार भी BJP से सवाल नहीं पूछ रहा है।
तो देखिए ये ये सारा जो ये जो सारा हिसाब बन गया है इस समय, नया नॉर्मल बन गया है भारतीय लोकतंत्र का, ये दरअसल खतरनाक है।
हाँ, मास्टर स्ट्रोक है, मास्टर स्ट्रोक कहा जाता है इस बेशर्मी को।
और मुझे लग रहा है कि इन तमाम चुनावों में इसका इस्तेमाल और ज्यादा बेशर्मी से होगा, क्योंकि इसे नया नॉर्मल बना दिया गया है, इसे नॉर्मलाइज कर दिया गया है।
हम्म
मीडिया में नॉर्मलाइज है कि आप खरीद फरोख्त करिए, कोई आपसे सवाल नहीं होगा। इवन कोर्ट फैसला सुनाने में इतना समय लगा देंगे कि बेमानी हो जाएगा। जुडिशरी का हिसाब हम पहले देख चुके हैं।
हम्म।
और तीसरा बहुत अहम चीज कि सारा का सारा तंत्र, इलेक्शन कमीशन से लेकर सारा तंत्र आपको दिखाई देगा कि इस तरह की तमाम जो कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटीज हैं, जो प्रोविजन है, प्रावधान, उनका खात्मा होता तो कहीं सवाल नहीं उठता।
हम्म। हम्म ठीक है, ठीक है, ये हम्म
और मुझे लग रहा है कि आने वाले तीन महीने अभिसार, बिल्कुल हम आज अपने प्रोग्राम में लिख के ले लें कि आने वाले तीन महीने में आप देखेंगे इस तरह के ऑपरेशन लोटस, इस तरह के मीडिया के दुष्प्रचार, इस तरह से ईडी का सम्मन इन तमाम राज्यों में बिल्कुल तगड़ा होने वाला है।
हम्म हाँ, ये अपने आप में कितनी बड़ी विडंबना है उर्मिलेश जी कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त इस वक्त पांच जजों की खंडपीठ चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर जिरह हुई थी, फैसला सुनाया जाने वाला है। खुद सुप्रीम कोर्ट ने तल्ख तेवर अपनाए। हमने देखा रामपुर मैनपुरी के चुनावों में, रामपुर में 30 प्रतिशत वोटिंग, पूरा प्रशासन का बेजा इस्तेमाल हुआ। ये तमाम तथ्य हैं और ये एक बहुत बड़ी चुनौती है विपक्ष के सामने, किस तरह से प्रशासन, जांच एजेंसीज दोनों का जो नापाक एक कॉकटेल है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है?
देखिए, इसमें बेसिक समस्या क्या है? बेसिक समस्या यह है कि विपक्ष जो है केवल सवाल उठाता है, आवाज़ करता है, लेकिन जनता को मोबिलाइज वो नहीं करता इन इश्यूज पर। सबकी लड़ाई अलग अलग हो गई है। अगर रामपुर का मसला है तो समाजवादी पार्टी जाने, अगर बिहार का मसला है तो आरजेडी जाने या नीतीश कुमार जाने, हेमंत का मामला है तो झारखंड जाने केवल, बंगाल का मामला है ममता जाने, पिनरई विजयन का मामला है केरल का तो केरल और सीपीएम जाने। जब तक अपोजिशन इस पूरे मसले को अगर एकजुट होकर के नहीं एक विकल्प खोजता कि आखिर करना क्या है। उदाहरण के तौर पे रामपुर में जो इलेक्शन लड़ा गया जिस तरह से, पहले कहा गया कि 33 परसेंट पोलिंग हुई है, बाद में कहा गया 39.3 परसेंट पोलिंग हुई है।
हम्म।
जो भी है वहाँ पर BJP जीत गई।
हम्म।
BJP का एकमात्र मकसद था कि आजम खां की कॉन्स्टिट्यूएंसी में किसी तरह चुनाव जीत जाए, लेकिन ज्ञापन देने के अलावा विपक्ष ने किया क्या?
हम्म। हम्म।
क्या किया?
हम्म।
आप देख रहे थे पिछले बंगाल के इलेक्शंस में Mamata Banerjee को आप चाहे उनकी जितनी आलोचना कर लीजिए, लेकिन ये बिल्कुल आंदोलनात्मक मुद्रा में आ गई, वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर रहते हुए भी। तो जब तक आप एक्शन में नहीं जाएंगे, आप मोबिलाइज नहीं करेंगे लोगों को, तब तक मीडिया के जरिए आपके विरुद्ध, एक तो मीडिया आपके खिलाफ है, दूसरी बात कि मीडिया असहयोग भी करता है आप द्वारा उठाई गई आवाजों के साथ।
हम्म।
तो एकमात्र तरीका है कि आप जनता के पुतली में, उनकी आंखों की पुतलियों में दिखाई दें और जनता एग्जैक्टली,
हाँ, और सिर्फ फैक्स, सिर्फ फैक्स करके और बाकी सारी चीजें
यानी
और जनता
करके
कि
और जनता को मोबिलाइज करें।
मोबिलाइज।
जब आपके खिलाफ मीडिया है, जाहिर सी बात है आपको और उग्र होना पड़ेगा अपनी आवाज बुलंद करने के लिए। अब हम ये ना भूलें कि जैसे जैसे हम 2024 की तरफ बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे एक बहुत बड़ी घटनाक्रम होने वाली है और वो है राम मंदिर के कपाट खुलने वाले हैं। क्या हम कल्पना कर सकते हैं कि राजनीतिक तौर पर जब ये होगा तो इसका राजनीति पर क्या असर पड़ेगा? क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि लगातार न्यूज चैनल्स में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा दिखाया जाएगा? और मैं दावे के साथ कह सकता हूं, मेरे पास ऐसे कई प्रमाण हैं। जब मैंने वो देखा था भाजपा का प्रचार, रामलला का हाथ पकड़ के मोदी जी उन्हें ले जा रहे हैं मंदिर की तरफ।
सबसे बड़ा पोस्टर वही था
हाँ, आप हर हर मोदी का नारा लगाते हैं जो आप भगवान ईश्वर के लिए लगाया करते थे।
जी।
यानी कि एक तरह से कहा जा सकता है भाषा कि आप सोचिए 2023 के अंत से जिस तरह का प्रचार शुरू होने वाला है, जो 2024 में जाकर बिल्कुल अपने उफान पर होगा।
हाँ, और पूरा का पूरा जो माहौल बनाया जा रहा है अभी से, जो रणनीति भी है, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए कि गुजरात में मतदान करने के बाद मोदी जी जब दिल्ली पहुंचते हैं सबसे पहले मीटिंग करते हैं और उस मीटिंग में जो रणनीति उनकी तय होती है उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर राम मंदिर है और दूसरा बड़ा फैक्टर है जी ट्वेंटी की जीत को विश्व गुरु के तौर पर स्थापित करना।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये दो चीजें हैं, दो तीन चीजें मुझे लगता है इसमें राम मंदिर तो ऐसा मुद्दा है जिसे लेकर वो पूरा जो उनकी एक परिकल्पना है कि हिंदू वोटर, हिंदू को, हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र में तब्दील करने की जो पूरी रणनीति लंबे समय से काम कर रही है, उसमें पल पल आप देखिए कि किस तरह से आगे वो बढ़ रहे हैं, उनकी रणनीति बनी हुई है।
हम्म। जी।
और मैं तो ये दावा कर सकती हूं आपसे कि अगर थोड़ी सी पड़ताल और की जाए तो उनका जो रोड मैप है, जिसमें एक तरफ Yogi Adityanath हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत तेजी से काम करना शुरू कर दिया है, वो भी एक बड़े पोस्टर बॉय के तौर पे उत्तर प्रदेश में काम कर रहे हैं इस पर, उसमें ये जो मसला है इसमें विपक्ष पूरी तरह से आउट है, क्योंकि हर तरफ भक्ति होगी और कोई भी सवाल उठाने वाला एंटी हिंदू और एंटी नेशनल, मतलब राष्ट्र विरोधी और एंटी हिंदू, जैसे हम और आप बात कर रहे हैं तो उसके बाद प्रचार शुरू हो जाएगा कि अभिसार एंटी हिंदू हैं, भाषा सिंह हैं, उर्मिलेश हैं।
हम्म। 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 और न सिर्फ न सिर्फ बिल्कुल बहुत बहुत अहम बात यहां आप ये कह रही हैं, मैं दावे के साथ नहीं, हाँ। हम्म।
तो ये एक जो डर पैदा कर दिया जाएगा कि अगर आप रामलला का प्रचार प्रसार पे सवाल उठा रहे हैं तो आप हिंदू के खिलाफ ही हो रहे हैं, ये एक मुझे इसकी आशंका बहुत प्रबल दिखाई दे रही है।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है। अब हम रुख करना चाहेंगे तीस दूसरे मुद्दे की तरफ, और दूसरा मुद्दा जो हम आपके सामने उठा रहे हैं वो है विपक्ष के सामने चुनौतियां। क्योंकि देखिए मुकाबला विपक्ष को करना है, 2024 की तरफ हम बढ़ रहे हैं, क्षेत्रीय दलों की अपनी मौजूदगी है, आ, उनके बयानात लगातार बदलते रहे हैं, ऊपर से Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, उसका एक तरह से मजाक उड़ाया जा रहा है। तो ये तमाम चीजें हैं, क्या है इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश जी बताइए।
देखिए, मैं समझता हूं कि विपक्ष के पास ऑप्शन बहुत कम है और उसमें जो सबसे बड़ा ऑप्शन मुझे दिखाई दे रहा है कि विपक्ष को एक, मैं ये तो नहीं कह सकता कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक वो एक ही तरह से सब कुछ कर लेगा, लेकिन एक राष्ट्रव्यापी अलायंस के बारे में जरूर सोचना चाहिए कि एक कैसे यूनिटी, मैक्सिमम यूनिटी वो कैसे अचीव करें। हो सकता है कि कहीं कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी राज्य में हो जिसका सीधा कॉन्ट्रडिक्शन Congress से हो या Congress से उसकी लड़ाई हो, वहां पर टैक्टिकल ढंग का एक इंगेजमेंट किया जा सकता है, लेकिन विपक्ष के पास इसके अलावा मुझे कोई बड़ा ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है कि कैसे वो चुनौती दे।
भाषा आप बताइए, क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, एक बात बहुत साफ है जो 2022 सिखा चुका है विपक्ष को कि जहां वे लड़ते हैं, जहां वो अच्छे ढंग से योजना बना के लड़ते हैं, वहां वह जीतते हैं या जीत के करीब पहुंचते हैं और एक मैसेज देने में भारतीय मतदाताओं को सफल होते हैं। तो मुझे लगता है लड़ना, जमीन पे उतरना, जनता से कनेक्ट होना, और इस सिलसिले में मुझे लगता है कि जो Congress की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है उसके पक्ष विपक्ष में जो भी माहौल हो, लेकिन वह एक सकारात्मक कदम है कि आप सीधे तमाम जोखिम को उठाते हुए जनता से कनेक्ट होने, जुड़ने, उनके सवालों को उठाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा विपक्ष के पास मुझे लगता है कोई और कदम नहीं है, जनता ही जनार्दन है। अभिसार, आपका क्या पंच है इस पर?
भाषा ने एक बहुत ही वाजिब बात कही कि लड़ने के अलावा विपक्ष के पास कोई रास्ता नहीं है। मैं एक कदम आगे जाके कहना चाहूंगा कि विपक्ष को अपने लड़ने की जो रणनीति है वो बहुत ही फोकस रखनी होगी। एक छोटी सी मिसाल, Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। हम सब जानते हैं कि भारत जोड़ने के दो सबसे बड़े प्रतीक हैं महात्मा गांधी, सरदार पटेल, दोनों की पृष्ठभूमि गुजरात है। अब अगर Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा पोरबंदर से अहमदाबाद कर लिए होते तो इसका फायदा कहीं ना कहीं शायद उन्हें गुजरात में मिल जाता। तो कहीं ना कहीं विपक्ष को अपनी रणनीति को पूरा डिफाइंड होके आगे बढ़ना पड़ेगा। और विपक्ष ने भाषा मिसाल भी हमें दी है, हिमाचल में जिस तरह से लड़े, लोकल कैंडिडेट्स लड़ रहे थे, एमसीडी में कितना प्रचार था Arvind Kejriwal के खिलाफ, मगर वो लड़ते गए, क्योंकि ये ना भूले चार चार मुख्यमंत्री मैदान में थे, एक दर्जन कैबिनेट मंत्री मैदान में थे, सत्येंद्र जैन का वीडियो सामने आया, मनीष सिसोदिया पर रेड मारी गई, मगर वो लड़ते गए।
जी। जी।
उसी तरह से हमने हिमाचल में देखा, स्थानीय मुद्दों को भुनाते गए, लड़ते गए। खतौली में हमने देखा, मैनपुरी में हमने देखा, अखिलेश मैदान में उतरे।
जी।
अब ये ऊर्जा अखिलेश आजमगढ़ में दिखाते तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं शायद
वो भी
तस्वीर तस्वीर दूसरी होती।
आजमगढ़ भी जीत जाते। तो लड़ोगे तो जीतोगे।
जी। हाँ, और बहुत साफ है अभिसार, मुझे लगता है कि अगर आप जनता से ही भाग जाएंगे और ये सोचेंगे कि ये मैदान हमारा नहीं है, तब फिर जनता आप पर किस हिसाब से भरोसा करेगी।
हम्म
तो ये एक बहुत साफ चीज है। हालांकि एक साथ अभिसार हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि जो चुनाव है या जो राजनीतिक लड़ाई है वो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, बिल्कुल बराबर नहीं है।
हम्म बिल्कुल दो राय नहीं है उसमें।
मैं गुजरात में पूरा होकर आई, सब जगह मैंने चुनाव में देखा कि जो पैसा है, प्रचार है, जो मशीनरी है, जो इलेक्शन कमीशन है, वे सब सत्ता के साथ हैं। लेकिन फिर भी जनता तक संदेश पहुंचाना, जहां पहुंचाने में आप सफल होते हैं, और हम बात कर रहे हैं, हम देश की राजधानी दिल्ली में बैठे हैं, हमने एमसीडी चुनाव में देखा कि एमसीडी को वापस हासिल करने के लिए जिस लेवल की योजना बनी थी, मतलब एमसीडी को आपने जोड़ दिया, अध्यादेश ले आए, आपने डीलिमिटेशन कर दिया, आपने उसकी तारीख गुजरात चुनाव के साथ कर ली, सारा मतलब अब हैरानी है कि कोई भी सोचे कि नगर पालिका के चुनाव में सबसे बड़ा चेहरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, गुजरात में है तो समझ आता है, लेकिन ये जो रणनीति है कि आपको लड़ना, और सिर्फ लड़ना ही नहीं है अभिसार, यह भी सोचना कि जीतने की रणनीति क्या होगी।
हम्म जी जी हम्म आपने पूरे एमसीडी चुनाव को राष्ट्रीय चुनाव बना दिया था। ठीक है। हम्म ठीक है, ठीक है। मैं मैं अपने दर्शकों को याद दिलाना चाहूंगा, मैंने एक आज तक पर एक डिबेट का एक क्लिप देखा था ट्विटर पर, जहां माननीय रिंकिया के पापा, आई मीन टू से सांसद मनोज तिवारी, वो कह रहे थे, जब उनसे सवाल पूछा गया था कि भाई एमसीडी के चुनाव में भी मोदी जी, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, मंगल ग्रह में भी मोदी जी हैं। इस तरह के बयानात ये लोग दे पाते हैं। अच्छा, मैं बात मैंने जिक्र किया था Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा, क्योंकि इस वक्त विपक्ष के नेताओं में सबसे ज्यादा गंभीर चुनौती बगैर लाग लपेट के, बगैर शर्तों के Rahul Gandhi देते हुए दिखाई देते हैं। मगर आपको नहीं लगता उर्मिलेश जी कि चलिए आप एक टू डायमेंशनल एक दिशा की तरफ बढ़ती हुई भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, मगर इसकी कुछ ऑफशूट्स भी होते हैं। पेड़ का तना तो है, मगर पेड़ की टहनियां भी होनी चाहिए, पेड़ की पत्तियां भी होनी चाहिए, पेड़ के फूल भी होने चाहिए। यानी कि वो कार्यक्रम है, उस कार्यक्रम के और भी पहलू होने चाहिए और वो नदारद है। आपको लगता है इस भारत जोड़ो यात्रा के?
देखिए, मैं आपकी बात से पार्शियली सहमत हूँ।
हम्म
पार्शियली इसलिए कि मैं भारत जोड़ो यात्रा को एक पॉजिटिव एक एक एजेंडा मानता हूँ, एक बहुत ही सकारात्मक कार्यक्रम है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म जी।
उसकी स्ट्रेटजी जो है, उसके आ, उसके जो आ, उसको जिस तरह से प्रस्तुत किया जाना है या किया जाना चाहिए था, उसको लेकर मैं आपकी बात से सहमत हूँ।
हम्म
जैसे आपने कहा ना कि राजकोट और पोरबंदर के बीच, मेरा ये मानना है कि भारत जोड़ो यात्रा महाराष्ट्र गई ना, महाराष्ट्र के उन जिलों में भी गई जो गुजरात से बिल्कुल सटे हुए हैं, बिल्कुल करीबी हैं, भाई गुजरात में क्यों नहीं गई?
हम्म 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 हाँ। हाँ।
मुझे लगता है कि भारत जोड़ो यात्रा के जो संगठक हैं उनकी ये बहुत बड़ी चूक है कि उनको ये लगा होगा कि अगर Rahul Gandhi गुजरात जाएंगे और गुजरात में तो मोदी जी को जीतना ही है, तो अगर हार गई Congress पार्टी तो बड़ी बदनामी होगी भारत जोड़ो यात्रा की।
हाँ। नहीं, ये दो तरफा बातें नहीं हो सकती।
एक सेकंड सर, सर एक second, no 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 let me let me speak, let me,
नहीं नहीं, मैं मैं आप ही की बात को मैं आप ही की बात को बढ़ा रहा हूं sir, सुनिए सर, sir sir चर्चा हो रही है ना सर, चर्चा हो रही है, दो तो दो तरफा संवाद होता है। मैं आपसे कह रहा हूं कि देखिए, ये दो तरफा बातें Congress नहीं कर सकती है कि एक तरफ तो ये लोग कहें कि नहीं साहब Rahul Gandhi बहुत ही बहादुर होकर ये यात्रा कर रहे हैं, मगर दूसरी तरफ फिर उनकी छवि की भी चर्चा हो, हार का सामना करें तो उनके उन पे ठीकरा फोड़ा जाएगा, तो ये ये चाटुकारिता भी नहीं हो सकती।
मैं वही मैं हाँ तो मैं वही बात कह रहा था अपने शब्दों में कि देखिए, इनको ये चिंता नहीं करनी चाहिए थी कि वहां पर Congress हारेगी तो इससे भारत जोड़ो यात्रा का एजेंडा जो है कमजोर हो जाएगा।
हम्म हम्म
हार जीत डेमोक्रेसी में चलती रहती है, राजनीति में चलती रहती है। आपको जाना चाहिए था। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं अपने 38-40 साल के पत्रकारिता के अनुभव के आधार पर कि अगर Rahul Gandhi की यात्रा वहां गई होती तो उससे कम से कम Congress की इतनी बुरी पराजय न होती और मोदी जी की इतनी शानदार जीत न होती। जीत होती लेकिन ऐसी ना होती।
बिल्कुल, कम से कम काडर जो है वो
दूसरी बात,
नहीं देखिए देखिए देखिए
संगठित हो जाता है। मैं मैं सुनिए, मैं मैं एक चीज, हाँ
ए, एक सेकंड, एक सेकंड, दूसरी बात कि इससे गुजरात के अंदर कांग्रेसियों का मनोबल जो गिर गया
ठीक है, मैं वही कह रहा था,
जी
था
काडर जो है वो
जी
वो नहीं गिरता, तो इसलिए वो गलत था।
संगठित हो जाता, ठीक है। भाषा भाषा देखिए, मैं ये कह रहा हूं कि चलिए आप एक भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, मगर हम ये ना भूलें 2014 से पहले जो पूरी जमीन तैयार की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर, कई नारे सामने आए थे।
जी जी।
अच्छा, वो नारे जो है सारे फीके झूठे साबित हुए।
अचानक ही नहीं आते, हाँ।
अब की बार मोदी सरकार, बहुत हुआ अत्याचार, जनता माफ नहीं करेगी, ये तमाम जो नारे थे ना, उन्होंने जनता की इमेजिनेशन को कैप्चर किया था।
हम्म
अब आपका समानांतर तौर पर आपकी क्या योजना है, ये मुख्य राष्ट्रीय दल Congress की तरफ से गायब है।
जी।
क्या आपको नहीं लगता है कि कम से कम विपक्ष को उस समानांतर प्लान पे काम करना चाहिए?
देखिए, निश्चित तौर पे मुझे लगता है कि आ, काम करना चाहिए, एक अल्टरनेटिव ब्लूप्रिंट भी देना चाहिए और अल्टरनेटिव ब्लूप्रिंट बहुत स्पेसिफिक, यानी उसमें ये ये चीजें हैं।
हम्म।
जैसे मान लीजिए हम बात कर रहे हैं अभी गुजरात की, वहां पे जाके जो द्वारका में उन्होंने अपने आठ पॉइंट्स नौ पॉइंट्स Rahul Gandhi ने बोले कि भाई ये हमारा डिक्लेरेशन है, अगर हम आते हैं तो ये ये चीजें हैं।
हम्म।
जब मैं पोरबंदर में बात कर रही थी जहां से अर्जुन मोढवाडिया जीते हैं, Congress के विधायक बने हैं, तो वो बता रहे थे कि इस बहाने उन्होंने मछुआरों को एक बड़े पैमाने पे ऑर्गेनाइज करने की कम से कम कोशिश की जो सफल रही।
हम्म हम्म। ठीक है।
दूसरा बहुत बड़ा सवाल यह है कि जो अल्टरनेटिव स्ट्रेटजी बन रही है, मेरा ये मानना है कि पहली चीज एक जो आप भी बोल रहे हैं उर्मिलेश जी और आपका भी मानना है कि एक पॉजिटिव हस्तक्षेप भारत जोड़ो यात्रा है, उसे और कितना मल्टी डायमेंशनल बनाया जा सकता है, ये सबकी चिंता इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि अब वो असली रण क्षेत्र में घुसी है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
दूसरी तरफ मुझे एक चीज बहुत लगती है, आप दोनों लोगों से मैं इस बात पे सहमत नहीं हूं, गुजरात में जाके मुझे ये लगा बहुत साफ, जो आ, मेरे ख्याल से इन लोगों की भी स्ट्रैटेजी रही होगी, सफल है विफल है वो छोड़िए, उनको लगा कि मोदी वर्सेस Rahul Gandhi हो जाता है और उसमें गुजराती Congress के लिए, Congress के जो गुजरात के लीडर्स हैं वो भी बोल रहे थे कि उसमें उनको फायदा होता दिखाई नहीं दे रहा।
हम्म। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, 2017 में तो राहुल कहीं ज्यादा एक्टिव थे और मैं कहता हूं देखिए, डेविड वर्सेस गोलियात का जब एक मुकाबला होता है तो आपको लड़ना पड़ता है।
जी।
आप अपनी छवि को लेकर जो दुष्प्रचार है उससे Rahul Gandhi लड़ रहे हैं, आपको उतरना पड़ेगा।
जी।
आप ये नहीं सोच सकते कि मैं जब मैदान में उतरूंगा मैं गिर जाऊंगा, मेरे चोट आ जाएगी, हाथ छिल जाएगा। आपको वो सैक्रिफाइस करना पड़ेगा।
जी। और शायद यही आप नहीं नहीं और देखिए 2017 में जो स्थिति थी, क्योंकि उस समय भी मैं गुजरात कवर करने गई थी,
नहीं, ये
हम्म हम्म।
वहां पे आपके पास तीन लीडर्स थे, बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट था, और शायद इस बार भी जो Rahul Gandhi दबाव तहत ही, लोगों का कहना है कि दबाव पड़ा Congress पे, उस दबाव के तहत Congress Rahul Gandhi ने अपनी यात्रा स्थगित की और गुजरात गए और आदिवासी वाले मुद्दे को उठाया, उन्होंने एक नई डेफिनेशन देने की कोशिश की।
ठीक है। हम्म। ठीक है। ठीक है।
इस बात पे मुझे हंड्रेड परसेंट सहमत है कि उनको रणनीति अपनी स्पेसिफिक करनी होगी और मध्य प्रदेश, राजस्थान और उसके बाद दिल्ली होते हुए जब वो ऊपर जाएंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश भी वो कम जा रहे हैं, और हमें ये भी सोचना जरूरी है कि अगर ये सारी चीजें एस्केप रूट लिया है तो उन एस्केप रूट की वजह क्या है।
ठीक है। हाँ। ठीक है। हाँ। चलिए चलिए, मैं अब थोड़ा चर्चा को आगे बढ़ाना चाहता हूं और मैं बात करना चाहूंगा। देखिए, हम विपक्ष की बात कर रहे हैं, हमने Congress पे फोकस किया, हमें क्षेत्रीय दलों की बात करनी पड़ेगी। मुझे ऐसा लगता है क्षेत्रीय दल जो हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या भाजपा से मुकाबला जब करते हैं तो शर्तों के साथ करते हैं। Mamata Banerjee को हमने देखा उग्र हो रही थी फाइटर के तौर पर, दो रेड पड़े, पार्था चैटर्जी के गर्लफ्रेंड के घर से करोड़ों रुपए मिल गए, शांत। हम्म Akhilesh Yadav, आप एक ऐसे राज्य में हैं जो राजनीतिक तौर पर सबसे अहम राज्य माना जाता है। Akhilesh Yadav शर्तों के साथ लड़ाई लड़ते हैं, Tejashwi Yadav उग्र होकर बात रख रहे हैं, मगर फिर वहां पर भी कमी। आपको लगता है विपक्ष के नेताओं को थोड़ा और बहादुरी से, एक खास विचारधारा से आगे लड़के मुकाबला करना पड़ेगा? क्योंकि देखिए, Congress को तो वो खत्म करना चाहते हैं, मगर जेपी नड्डा ऑन रिकॉर्ड है कहते हुए कि हमें क्षेत्रीय दलों को खत्म करना है, तो क्षेत्रीय दलों को थोड़ा और मजबूत, बहादुर होकर, बेबाक होकर लड़ना पड़ेगा।
देखिए अभिसार, सही बात यह है कि क्षेत्रीय आप कहिए ना कहिए, लेकिन जो विभिन्न राज्यों में मजबूत संगठन है, मजबूत पॉलिटिकल पार्टीज हैं, आज की तारीख में Narendra Modi जी भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस को सबसे बड़ी चुनौती वही दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप केरल का उदाहरण ले लीजिए, आप Tamil Nadu का उदाहरण ले लीजिए, बिहार का उदाहरण ले लीजिए, आप और दूसरे स्टेट्स का उदाहरण ले लीजिए, हाँ कहीं का भी उदाहरण ले लीजिए, बड़ी चुनौती तो वही दे रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, Mamata Banerjee में, हाँ, हम्म, महाराष्ट्र में, हम्म।
असल चुनौती ग्रास रूट लेवल पर उनके पास कार्डर ही नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन भी उनका अपने ढंग से बहुत मजबूत है। Tamil Nadu में बहुत मजबूत संगठन है, Congress एक नेशनल प्लेटफॉर्म है, नो डाउट, मैं इनकार नहीं कर रहा हूं, लेकिन Congress का संगठन कितनी बुरी स्थिति में है आप देखिए।
हम्म। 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 बिल्कुल।
उनका ऑल इंडिया संगठन, उनकी उनकी जो कमेटी है, उनके जो नेतागण हैं, क्या हाल बुरा बना रखा है।
हम्म।
अगर रीजनल सेंटर्स पर जो उनके नेता हैं, चाहे वो छत्तीसगढ़ के नेता हों, अगर इन लोगों को छोड़ दिया जाए, भूपेश बघेल को, Sita Ramaiah को, डी शिव कुमार को, या आपके महाराष्ट्र के, या इवन आंध्र प्रदेश के बहुत सारे नेता हैं, इनको अगर छोड़, केरल के नेताओं को छोड़ दिया जाए, तो Congress के पास जो एक केंद्रीय पहले नेतृत्व हो, होता था, जिसका अपना एक आभा मंडल होता था, वो बहुत कमजोर हो गया है।
ठीक है। हम्म। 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 ठीक है। हाँ।
तो ऐसे में मेरे को लगता है
देखिए, मैं एक चीज,
हाँ।
कि आज की तारीख में, बिल्कुल आखिर में मैं कहूंगा कि एक बड़ा अलायंस ही इस कमी को पूरा कर सकता है, बड़ा अलायंस।
हाँ। ठीक है, वो बड़ा अलायंस जिसमें राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों।
जी।
मैं मैं एक मैं इस चर्चा को थोड़ा आगे बढ़ाना चाहता हूं, क्योंकि अभी एक राष्ट्र, एक क्षेत्रीय दल है जो नेशनल दल में तब्दील हो चुका है, भाषा आम आदमी पार्टी।
आम आदमी पार्टी।
मैं आपसे समझना चाहता हूं Arvind Kejriwal फैक्टर के बारे में।
जी।
क्या Arvind Kejriwal, क्योंकि देखिए लड़ाई करते वो दिखाई देते हैं, हम लोग उन, कई बार उनकी जो आलोचक हैं वो कहते हैं भैया वो संघी रिचार्ज हैं, छोटे मोदी हैं, ये तमाम बातें की जाती है, मगर आम आदमी पार्टी सही मायनों में, चाहे प्रचार तंत्र हो चाहे जमीन पर, मतलब जिन जो जो जमीन मिली उनको वो लड़ते हैं। Gujarat में वो Congress से कहीं ज्यादा उग्र होकर लड़ रहे थे।
हम्म।
Arvind Kejriwal फैक्टर के बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए, मेरा बहुत साफ मानना है कि अभी जितने विपक्षी दलों की आपने बात की जो सीधे सीधे हेड ऑन ले रहे हैं और कई बार हाथ जोड़ते हुए दिखाई देते हैं, चाहे वो आप तेजस्वी तेजस्वी और ममता का दिखाई दे आपको, या बाकी बीच में हॉब नॉबिंग करते हुए कि भाई ईडी रेड पड़ गया तो थोड़ा सा डाउन हो जाइए, बोलिए कि नहीं भाई हम तो इस पे बात नहीं करेंगे।
हम्म। <laughs> आप आप स्पष्ट हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे में आम आदमी पार्टी ने मुझे लगता है कि अपनी रणनीति बहुत तय बना ली है, बिल्कुल उसकी सुगठित सुविचारित रणनीति है कि उसे आगे कैसे बढ़ना है।
हाँ हाँ।
और उसमें उसके पास दो तीन जो मॉडल हैं, उसमें उनके पास मॉडल ये है कि उन्हें नफरत नहीं फैलानी, लेकिन जो हिंदू वाला कार्ड है, जो एक राइट विंग कार्ड है राजनीति में, उसे उसे अच्छे ढंग से खेलना है, जिसका उन्होंने बखूबी इस्तेमाल गुजरात में किया कि भाई अगर आपको मोदी जी वाला ये पसंद नहीं है कि दंगा हो, 2002 हो, खून कत्लेआम की बात नहीं है, लेकिन हम लक्ष्मी गणेश की बात करेंगे कि भाई हम सबसे बड़े हिंदू हैं।
ठीक है। हम्म। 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 गुजरात में क्या बिल्किस बानो पर खामोश रहेंगे।
और और देखिए ये जो आपराधिक चुप्पी है बिल्किस बानो पे, क्योंकि उनको ये पता है कि उनका वोटर हिंदू है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप दिल्ली में बात कर लीजिए, हम इसी दिल्ली में बैठे हैं, 2020 में दिल्ली जली, कितने विधायक हैं आम आदमी पार्टी के?
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
एक विधायक जमीन पर नहीं उतरा कि इस दिल्ली को जलाने से बचाया जाए। यानी एक उनका ये मॉडल है कि अगर आप मोदी जी से नाराज हैं तो Congress लालू जी के पास, तेजस्वी के पास या ममता के पास जाने के बजाय हम आपको विकल्प देंगे कि एक दूसरे ढंग का सिक्योर्ड नेशन है।
ठीक है। ठीक है। हम्म। ठीक है। अब इस चर्चा का जो सबसे अहम पहलू, मोदी फैक्टर, यकीन मानिए लोकप्रियता के लिहाज से, राजनीतिक अहमियत के लिहाज से न सिर्फ भारतीय जनता पार्टी बल्कि विपक्ष के लिए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बहुत बड़ी चुनौती है। आने वाले दिनों में मोदी फैक्टर जो है वो और भी अहम होने वाला है। क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश जी आप बताएं।
देखिए, मैं समझता हूं कि इसके लिए नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार है उसके अगर अचीवमेंट कोई गिनाता है सरकार की तरफ से, अगर वो पाँच गिनाता है तो जो नाकामियां हैं वो मैं समझता हूं कि 500 से ज़्यादा हैं। विपक्ष अगर इन नाकामियों को, विपक्ष का काम ही है यही कि वो सत्ता पक्ष की नाकामियों को जनता के बीच ले जाए। आप ले जाइए, ले जाने का स्किल होना चाहिए, ले जाने के लिए आपके पास प्लेटफॉर्म होना चाहिए। तो ये काम अगर विपक्ष करता है तब तो वो नरेंद्र मोदी जी से लड़ पाएगा, वरना कोई सवाल नहीं।
हम्म। भाषा, क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, मेरा मानना है कि 2014 से लेकर 2022 तक की जो पूरी यात्रा है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चेहरा है, वह है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और उसका अभी तक best selling point Bharatiya Janata Party RSS ने खूब इस्तेमाल किया है। और मुझे ऐसा लगता है कि 2024 तक सबसे बड़ा चेहरा यही रहने वाला है, क्योंकि उनको किसी और चेहरे पर भरोसा नहीं, और जो कनेक्ट सीधे मतदाता और मोदी के बीच स्थापित किया गया है मीडिया के जरिए, बाकी एजेंसियों के जरिए, उसमें उनको लगता है सबसे भरोसेमंद कार्ड एमसीडी चुनाव से लेकर गुजरात चुनाव तक सिर्फ और सिर्फ मोदी हैं। आने वाले दिनों में भी वही रहने वाले हैं। अभिसार, क्या है आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि देखिए, मोदी फैक्टर जो है ना वो तीन पहलुओं से बना है। पहला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पीड़ित के तौर पर दिखाइए, विक्टिम कार्ड के लिए। दूसरा, विपक्ष पर दबिश, विपक्ष को रौंदते जाओ रौंदते जाओ, चाहे क्षेत्रीय दल हो राष्ट्रीय दल। और तीसरा पहलू जो है वो है मीडिया का प्रचार। जब तक ये तीन पहलू हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देना असंभव है। विपक्ष को कहीं ना कोई एक ऐसा रास्ता खोजना पड़ेगा कि वो लोग जो हैं उन्हें चुनौती दे पाएं। भाषा, हमने देखा था अभी कल ही आप जीते हैं, आपको 156 सीटें मिली हैं, ठीक है, तब भी प्रधानमंत्री कहते हैं कि इस जीत के बाद अब हम पे हमले और तेज होंगे। मतलब मैं समझ नहीं पाता हूं ये रुदाली क्यों, ये विक्टिम कार्ड क्यों? और मैं जो कहता हूं, जो उनके अंध समर्थक हैं वो देख नहीं रहे हैं। एक तरफ तो आप बात करते हैं भैया सर्जिकल स्ट्राइक, छप्पन इंच का सीना, इसके बावजूद अगर एक व्यक्ति हर बार कहे कि मुझे दो किलो गालियां पड़ती हैं, हमें आने वाले दिनों पर हमला पड़ने वाला, अरे आपने पलट के क्या किया है लोगों के साथ?
जी, और देखिए मुझे लगता है कि इससे एक ये भी पता चलता है कि उन्होंने भारतीय मतदाताओं की मानसिकता को कहाँ पहुंचाया।
बिल्कुल, हाँ, हम्म,
मुझे इससे चिंता नहीं कि मोदी जी क्या कह रहे हैं, मुझे चिंता इससे होती है कि जब आप नीचे जाइए और सारा कुछ बात करने के बाद वो बात करेंगे महंगाई, अशिक्षा, ड्रग, सब कुछ बात करेंगे, लेकिन फिर कहेंगे कि क्या करें बेचारे मोदी जी।
हम्म,
तो यानी आप देखिए क्या करें बेचारे मोदी जी, जो नीचे मतदाता बोल रहा है, जो भारतीय नागरिक बोल रहा है, वह जानता है कि ये क्या चीज चल रही है।
हम्म, हम्म,
वो कहता है कि नहीं, आप उनसे पूछिए उनके कपड़ों के बारे में तो कहेंगे नहीं उन्होंने भारतीय गौरव को बढ़ाया, देखिए कितना जबरदस्त कपड़ा पहनते हैं वो, जी ट्वेंटी में सिर्फ वही दिखाई दे रहे थे अपने कपड़ों की वजह से।
हम्म, हम्म,
तो ये जो एक भारतीय मतदाताओं का सॉफ्टवेयर चेंज करना कि एक विक्टिम है, राजा है लेकिन विक्टिम है, देखिए बहुत आयरनी है, हम आप समझ नहीं पाएंगे कि राजा है, राजा की तरह रहता है, छप्पन इंच की छाती है, आज तमाम अखबार 156 इंच की भी बात कर रहे हैं, वहां पर सब कुछ होने के बाद लेकिन उस बेचारे पर इतनी गाली पड़ रही है, उसे सारे लोग घेर कर, क्योंकि देखिए ये चीज मुझे लगता है उन्होंने बखूबी पकड़ी है कि अगर सारे लोग घेर लेते हैं तो वो जो एक लीडर है बेचारा।
हम्म, हम्म, ठीक है, हम्म, हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है। मुझे मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है ना भारतीय जनमानस और उनकी मानसिकता को समझ गए हैं। हम में से कई लोगों ने पाइड पाइपर ऑफ हैमिलिन कहानी पढ़ी होगी। एक ऐसा व्यक्ति जिसे जनता चुनती है, उस शहर में बहुत सारे चूहे होते हैं, वो बांसुरी बजाता है, पाइड जो पाइपर बजाता है, चूहे जो हैं समुद्र में गिर जाते हैं, मगर कुछ देर बाद वो जो है बांसुरी बजाने लगता है तो सारे बच्चे, जब उसे पैसे नहीं मिलते हैं तो बच्चों को, तो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री, जैसे कहा ना भाषा ने, सॉफ्टवेयर समझ चुके हैं। तो इसमें क्या प्रधानमंत्री को दोष मढ़ा जाए? ये तो जनता का दोष है।
नहीं, मैं <clears throat> मैं समझता हूं कि ये जनता का दोष नहीं है और न प्रधानमंत्री का दोष है।
हम्म हम्म
ये राजनीतिक विपक्ष का दोष है कि वो कोई दूसरा नैरेटिव सामने नहीं ला पा रहा है जो ज्यादा कारगर हो। जैसे उदाहरण के तौर पे सब कह रहे हैं महंगाई है, बेरोजगारी है, ये है वो है, लेकिन ठोस मुद्दों पर जनता के सामने वो नहीं जा रहे हैं। जैसे
नहीं, कौन नहीं जा रहा है? विपक्ष उठाता है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए।
नहीं
जनता, हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां जनता को ब्रेन वॉश कर दिया गया है, जनता को यह तक डराया गया है अगर हम सत्ता से चले गए तो मुगल आ जाएंगे।
नहीं नहीं, मैं मानता नहीं। ये पहले भी जो सरकारें हुआ करती थीं वो अपने ढंग से, उनका सॉफ्टवेयर अलग था, उनका वो कम्युनल एजेंडा इस तरह से नहीं रखती थी, लेकिन वो भी अपने अपने तई जनता को मोहित करती थी।
हम्म,
जनता को जैसे हम जब बच्चे थे तो माना जाता था कि इस देश में जो बरगद की पार्टी है, बरगद सोशलिस्ट पार्टी का निशान था, हंसुआ बाल था, कम्युनिस्ट पार्टी का निशान था, इनके बारे में तरह तरह का प्रचार उस समय की जो मेजर पॉलिटिकल पार्टी,
मिसाल दीजिए मुझे, मिसाल दीजिए। हम्म, नहीं, आप 2004 से 14 के बीच की बात कीजिए ना, या 1990 से 2014 के बीच की बात कीजिए।
नहीं नहीं नहीं, मैं मैं अतीत से आज को जोड़ रहा हूं।
हाँ हाँ,
तो अब आप देखिए, आपके पास अगर नैरेटिव नया नहीं है, बेरोजगारी कहने से नहीं होगा, बेरोजगारी हर आदमी झेल रहा है, लेकिन बताना चाहिए कि कैसे इस देश में जिन बड़ी कंपनियों की तरफ से ये सरकार काम कर रही है, जिनसे मिली जुली है, उनके पास
ये सारी बातें Rahul Gandhi उठाते हैं। भाषा,
नहीं।
जी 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 जी, क्योंकि देखिए
क्या ये ज्यादती है विपक्ष? जब विपक्ष की बात कहने का मौका नहीं मिलता है, जब उसके पास तंत्र नहीं है, मंच नहीं है।
नहीं उससे नहीं उससे भी बड़ी बात मैं उर्मिलेश जी, एक चीज जो समझनी बहुत जरूरी है कि महंगाई विपक्ष उठाए ना उठाए, घर में रसोई गैस सब खरीद रहे हैं। हम्म
देखिए, मेरा ये कहना है कि आपको बताना होगा कि जो निजीकरण किया जा रहा है, उस निजीकरण में कितनी नौकरियां क्रिएट हो रही हैं। दो लाख के आसपास टोटल जो बहुत बड़ा इस देश का उद्योगपति है, जो इस सरकार का बहुत बड़ा हितैषी है, दो लाख के आसपास तो नौकरी दे रहा है।
सर, ये बातें Rahul Gandhi अपने हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं।
इससे ब... नो नो, एक
आप ये जो बातें कह रहे हैं, उनकी जो पूरी लड़ाई है क्रोनी कैपिटलिज्म के खिलाफ है।
आपके आपके नहीं नहीं, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर, ये मैं यही कह रहा हूं कि गाजियाबाद से गाजीपुर तक इसके लिए क्या कोई कैंपेन चल रहा है?
हाँ। हाँ, हम्म,
एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा आपने, प्रेस में आठवें पेज पर छप गई ये बात, टेलीविजन से गायब रही बात।
प्रेस क्यों छापती है आठवें पेज पे?
नहीं
नहीं वो तो
प्रेस
नहीं, अगर छाप
छापी,
क्यों छापती है आठवें पेज पर?
अगर छाप दे तो भी, तो
हाँ।
हाँ
आपके लिए क्या बनता है? आपके लिए बनता है कि आपको बताना है कि आप कह रहे हैं जी एट, अरे जी ट्वेंटी में आप लीडरशिप पा गए।
हाँ,
अरे भाई, दुनिया जानती है रोटेशन से है, इंडोनेशिया अभी था, आप
हम्म, हाँ
लेकिन देखिए ना, जी जी जी
मिले हैं, लेकिन आप उनको वो इसको प्रचारित कर रहे हैं अपने ढंग से।
हाँ, ठीक है, हाँ,
आप अपने नैरेटिव को, अपने फैक्ट्स को आप पॉपुलराइज नहीं कर पा रहे हैं।
मैं मैं आपको भाषा, मैं एक मिसाल मैं एक मिसाल आपको देना चाहता हूं।
You are not popularising.
मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं। अभी कुछ दिनों पहले एक भाजपा के सांसद ने मुझे बुलाया था बहुत गुप्त तरीके से, वो मिलना चाहते थे मुझसे।
उन्होंने मुझे एक बहुत दिलचस्प बात कही। उन्होंने कहा कि देखो ये जो अभिसार है, उन्होंने नहीं मैं आपको पूरी बात फिर से बताता हूं उसमें। उन्होंने कहा कि मैंने प्रधानमंत्री कार्यालय में जो हिरेन जोशी हैं उनसे मैंने मुलाकात की और उन्होंने एक दिलचस्प बात उन्हें बताई। उन्होंने कहा कि देखिए ये जो अभिसार है, ये रवीश है, ज्यादा से ज्यादा कितने लोगों तक पहुंचते होंगे, एक करोड़, दो करोड़, और ये बहुत ज्यादा बता दिया उन्होंने। उन्होंने कहा कि हम व्हाट्सएप के जरिए सत्रह करोड़ लोगों से जुड़े हुए हैं।
जी। हम्म।
आप कल्पना कर सकते हैं, हम अगर हकीकत, अगर उर्मिलेश जी भाषा हकीकत बताती भी हैं, आप लाख, दो लाख, तीन लाख, एक वन मिलियन लोगों तक पहुंचेंगे।
नहीं, हाँ, जी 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 जी।
वो सत्रह करोड़ व्हाट्सएप के जरिए हैं और ऊपर से मुख्य धारा का मीडिया।
नहीं, और और हाँ, और और उस उसके बाद हाँ, मुझे लगता है उर्मिलेश जी एक बात हमें जो बहुत समझनी जरूरी है भारतीय लोकतंत्र के लिए कि आज की तारीख में बिल्कुल ओपेक है। वो जो बोल रहे हैं वो मल्टीपल लेवल्स पे, मतलब इतने चैनल्स के जरिए प्रचारित प्रसारित हो रहा है।
हम्म गजब की रणनीति है भाषा, गजब की रणनीति है।
और आप सोचिए कि मैं जब गुजरात में अहमदाबाद में जहां से मुख्यमंत्री जी जीते हैं उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बैठ के प्रोग्राम कर रही थी, तब कम से कम इतने बड़े पैमाने पे लोग आए और उन्होंने व्हाट्सएप अपना खोल के दिखाया कि देखिए मोदी जी कैसे विश्व गुरु हैं, बाइडन आगे से पीछे से आ
हम्म ठीक है,
बोल्सोनारो के लिए बोल्सोनारो के लिए ब्राजील में जितना मेन स्ट्रीम मीडिया है सारा उनके साथ लगा हुआ था।
रहे हैं।
लूला ने जो विकल्प पेश किया, लूला ने
हम्म
जी
गांव में जाकर, एक सेकेंड, कस्बों में जाकर, शहरों में जाकर, मोहल्लों में जाकर उनके लोगों ने इस जबरदस्त ढंग से अभियान चलाया।
हम्म हम्म
एक सेकंड सर, एक
हम्म
जी जी जी
सेकंड, कि मीडिया जो मेन स्ट्रीम मीडिया वहां का है, corporate media, pro American media, जो पूरी तरह चाहता था कि बोल्सोनारो फिर से जीत जाए, लूला ने मोबिलाइज किया जिस तरह से जनता को पूरे कैंपेन में, और कमेटियां बना बनाकर, कमेटियां बना बनाकर गांव-गांव में, कस्बे कस्बे में,
जी,
हम्म
छोटे छोटे स्तर पर कमेटियां बनाकर, वो प्रयोग भारत में ये पॉलिटिकल पार्टीज नहीं कर पा रही हैं।
हम्म
आप इनकी विफलताओं को नहीं समझ
क्योंकि
यानी कि यानी
पा रहे हैं।
देखिए देखिए नहीं, एक चीज मैं एक चीज
कि भाषा
रुदाली,
एक चीज मैं मैं
भाषा भाषा यानी
रुदाली गाने से नहीं होगा,
खाली नहीं मैं खाली एक चीज कहना चाहूंगी,
कि यानी कि विपक्ष नहीं, सुनिए, विपक्ष इसका मतलब, विपक्ष का मत, इसका मतलब ये हुआ, उर्मिलेश जी जो कह रहे हैं, हमारा विपक्ष आलसी है, हमारा विपक्ष काम करता है शर्तों के साथ, जैसे वो प्रोडक्ट के नीचे लिखा था terms and conditions
रुदाली गाने से नहीं होगा।
conditions apply.
applied, ये लोग इसी तरह से काम करते हैं।
देखिए मैं एक चीज नहीं मैं एक चीज यहाँ कह नहीं मैं एक चीज कहना चाहूंगी, नहीं देखिए एक चीज कहना चाहूंगी, यहाँ सवाल रुदाली का बिल्कुल नहीं है, लेकिन यह भी समझना बहुत जरूरी है कि किन कंडीशन में भारतीय लोकतंत्र कहाँ है, आपके पास स्ट्रक्चर्स क्या है, आपके पास मीडिया नहीं है, आपके पास जुडिशरी नहीं है, आपके पास एग्जीक्यूटिव बहुत कम स्पेस बचा है, वरना ये असंभव है उर्मिलेश जी कि चुनाव में वोट डालकर आप आए और रोड शो करते हुए आप आते हैं
और विभाजित भी है, विभाजित भी है। हाँ।
हम्म
और चुनाव आयोग एक चूं भी नहीं बोल पाता है। हमने देखा है कि चुनाव आयोग को कैसे, आप जिसका जिक्र कर रहे हैं अभी सर, कि जब नियुक्ति होती है उसी दिन रिटायरमेंट होता है, वीआरएस लेते हैं, अगले दिन नियुक्ति होती है, तुरंत साइन हो जाता है, मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचता है, चुनाव हो जाता है।
हाँ हम्म अच्छा, मेरे एक सवाल का जवाब
ये सारी
तो ये
उर्मिलेश जी,
बातें मैं आपकी मान लेता हूं।
सारे, मैं कह रही हूँ ये सारा
उर्मिलेश जी मेरे एक सवाल, ठीक है
फिर फिर
लोकतंत्र होने के बाद भी लड़ने लड़ने और बाहर आने के अलावा काम नहीं है।
उर्मिलेश जी मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए। भाषा एक मिनट, भाषा एक मिनट, एक मिनट, मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए। हम तीनों में आपका तजुर्बा कहीं ज्यादा है, आपने अपने सामने जेपी आंदोलन को होते हुए देखा, तमाम चीजें। मैं मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए, देश के इतिहास में जितने बड़े-बड़े आंदोलन हुए हैं, आ, क्या मीडिया ने उसके खिलाफ रुख अपनाया? क्या हम नहीं देख रहे हैं पिछले आठ सालों में किसानों को किस तरह से डीमनाइज किया गया, जिस तरह से शाहीन बाग को डीमनाइज किया गया? तो आप एक फर्क देख रहे हैं ना, मीडिया का एक नेचुरल सॉफ्टवेयर रहा है कि वो आंदोलनों के पक्ष में दिखाई देती है। यहां तो आप देख रहे हैं पिछले आठ सालों में क्या हो रहा है, तो ये जो आपका जो दावा है ये गलत है।
अभिसार मैं आपको अभिसार मैं आपको असंख्य उदाहरण दे सकता हूं जब मेन स्ट्रीम मीडिया जन आंदोलनों के खिलाफ खड़ा रहा और हमेशा प्रोपेगेंडा करता रहा।
हम्म हम्म
बिहार में किसान जो आंदोलन है, बिहार के किसानों के, खेत मजदूरों के आंदोलन को वो आतंकवादी आंदोलन कहता रहा मीडिया। जिस वक्त मैं बिहार में गया, नाइनटीन नाइनटीन मैं किसान आंदोलन की बात कर रहा हूं, मैं खेत मजदूर आंदोलन की बात कर रहा
नक्सल आतंक।
ठीक है,
हूं, नक्सल आंदोलन की बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूं। मैं आपको बताऊं, 1986 में मैं जब गया तो बिहार में खेत मजदूरों के आंदोलन को कहा जाता था कि ये उग्रवादी हैं।
हम्म
उसमें कोई उग्रवादी नहीं था, कोई उग्रवादी नहीं था।
हम्म
मार्क्सिस्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी नाम का धनबाद में एक ट्रेड यूनियन था, उनका उनके पास यूनियन थी, उनको बताते थे कि ये बहुत बड़ा खूंखार आतंकवादी है। एक सीपीआईएम के नेता थे, आ, ये क्या नाम है, आ, इस उसी इलाके में, उनको कहा जाता था कि ये इनको विदेश से पैसा मिलता है। तो मेन स्ट्रीम मीडिया, मैं तो रीजनल लेवल पर आपको बता रहा हूं, नेशनल लेवल पर भी इस मीडिया ने जब कभी
मैं मैं आपको बात बताऊं अन्ना, मैं आपको बताऊं, उस वक्त भी मुझे याद है जब यूपीए भ्रष्टाचार का सामना कर रहा था, तो उस वक्त भी इसी तरह की बातें जो हैं दिग्विजय सिंह कहा करते थे कि अन्ना आंदोलन के पीछे अमरीकियों का हाथ है, इस तरह की बातें तो की जाती रही हैं। असली चीज यह है कि कम से कम मीडिया ने उसे चुनौती दी जो अब नहीं किया की जाती है।
हाँ, क्योंकि देखिए मुझे लगता है कि पहले नहीं होता।
नहीं, आज का मीडिया ज्यादा एक, आज का ये मैं मानता हूं आपकी बात कि आज का मीडिया खासकर टेलीविजन जो आ गया है, बहुत बड़ी ताकत है, लोगों के बेडरूम तक उसकी घुसपैठ है, उसको इस पार्टी ने, इस सरकार ने बिल्कुल अपने साथ जोड़ कर रखा है, उसको अपना उपकरण बना लिया है।
हाँ। ठीक है, चलिए, हम्म एक त्वरित टिप्पणी, फिर मैं
ये स्थिति पहले नहीं थी,
और एक खाली खाली
शो
ये पहले नहीं थी।
खाली खा, खाली एक चीज कहूंगी कि यही वजह है कि आप देखते हैं कि एक मीडिया घराना जो था उसे खरीदने के लिए कॉरपोरेट, जो मोदी जी का बहुत प्रिय कॉरपोरेट है, वह कितने हथकंडे इस्तेमाल करता है, यानी 100% आधिपत्य हर इंस्टीट्यूशन पे करने के लिए, इलेक्शन कमीशन से लेकर मीडिया तक अनप्रेसिडेंटेड कंडीशन है।
को शो का हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है,
अभिसार एक शब्द, लेकिन इसमें बिना लड़े और बिना जनता जनार्दन के पास गए कोई और रास्ता नहीं है, क्योंकि जैसा उर्मिलेश जी कह रहे थे वही मुझे लगता है कि रास्ता है कि आप स्ट्रेटेजी बनाइए, लड़िए और लोकतंत्र को बचाइए।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है। और यह सब किया जा रहा है ताकि एक व्यक्ति की छवि बनी रहे, उस पर कोई आंच, कोई दरार ना आए, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश जी और भाषा इस जोरदार जुनूनी चर्चा के लिए। इंडिया की बात में बस इतना ही। Abhisar Sharma, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए अनुमति। नमस्कार।